Hello friends, welcome to my channel maths with Sakshi. So friends, आज हम पढ़ने वाले हैं direction cosines and direction ratios, जिनको हम DC's and Dr's भी बोलते हैं। सो, यहाँ पर हमने ले लिया एक थ्री डी फिगर क्यूबॉइड, और जैसा कि आप देख रहे हैं ये हमारी क्या है, ये हमारी है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस एंड ये है जेड एक्सिस। यहाँ पर हमने ओरिजिन लिया है ओ, और ओ पी हमने क्या ले लिया, एक position vector R vector. So देखिए, अब हम पढ़ेंगे पहले DC's क्या होते हैं। तो देखिए, जो मेरी ये एक्स एक्सिस है ना, ये इसका पॉजिटिव पार्ट है, और इसके पॉजिटिव पार्ट से अगर हम ओ पी पर एक एंगल ले लें और इसको हमने नाम दे दिया है अल्फा। इसी के साथ साथ हम वाई के पॉजिटिव पार्ट से एक एंगल ले लें ओ पी तक, तो ये है बीटा, और ओ जेड के पॉजिटिव पार्ट से लें तो ये कितना है गामा। आप पॉजिटिव पार्ट तो समझ रहे हैं ना भाई, ये इसका पॉजिटिव पार्ट है, पीछे की साइड क्या जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। ये पॉजिटिव है, इधर साइड नेगेटिव, ऊपर साइड पॉजिटिव और नीचे की साइड क्या हो जाएगा, नेगेटिव। सो यहाँ पर जो हमारे अल्फा बीटा गामा है वो क्या है, हमारे एंगल है from positive X Y and Z axis से। तो अल्फा बीटा गामा हमारे क्या है, एंगल से positive X Y Z axis से। सो, अगर मैं इन एंगल्स का क्या ले लूँ, कोसाइन ले लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम क्या ले लें, कोसाइन का मतलब कोस होता है, अगर हम ले लें cos alpha, cos beta and cos gamma, तो अब जो ये हैं ये हमारे क्या कहलाएंगे, ये हमारे कहलाएंगे DC's. क्लियर है ना। सो DC's क्या होते हैं बेसिकली भाई, एक अपनी क्या है थ्री डी फिगर है जिसमें अगर हम कोई पोजीशन वेक्टर ले लें तो तीनों एक्सिस के, तीनों पॉजिटिव एक्सिस से जो एंगल बनते हैं अगर हम उनका कोसाइंस ले लें तो हमारे क्या कहलाते हैं, DC's कहलाते हैं। हम इनको cos alpha, cos beta, cos gamma से भी डिनोट करते हैं और हम इनको एल, एम एंड एन से भी डिनोट करते हैं। ठीक है। सो अब यहाँ पर एक बात आप ध्यान देना, एक बात तो आप यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से याद रखना कि L square plus M square plus N square की वैल्यू हमेशा क्या होती है, वन के इक्वल होती है। ओके, अब यहाँ पर अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, जो हमारा, अच्छा इसको ना ऐसे समझते हैं, जैसे ये हमारी एक्स दूरी है, ये हमारा क्या एक्स एक्सिस है, इस पर मैंने ना एक्स दूरी ले ली है, इस पर क्या ले ली मैंने वाई, और इस पर मैंने ले ली है जेड। ठीक है, तो यहाँ पर हम कोस अल्फा को क्या लिख सकते हैं, सो कोस अल्फा को हम लिख सकते हैं X upon R. So cos alpha अपना क्या हो जाएगा, एक्स अपॉन आर, आर ये था ना अपना। अब वाई की अगर बात करें, कोस अल्फा क्या लो या कोस बीटा, अब हम क्या निकाल देंगे, कोस बीटा क्या हो जाएगा वाई अपॉन आर, और इसी तरह अपना कोस गामा किसके इक्वल आ जाएगा, जेड अपॉन आर के। यहाँ से हमें क्या मिल गया भाई, कोस अल्फा एल के इक्वल है, ये हम जानते हैं ना एल भी होता है, और कोस बीटा को हम एम लिख सकते हैं एंड कोस गामा को हम लिख सकते हैं एन। सो यहाँ पर अब क्या हो जाएगा, यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, एल आर।
वाई की वैल्यू यहाँ से हमारे पास कितनी आ जाएगी, एम आर, और जेड की वैल्यू यहाँ से हमारे पास कितनी आ जाएगी, एन आर। सो अब जो ये एक्स वाई जेड आए हैं ना, तो ये अब हमारे क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे हमारे Dr's. क्लियर है ना। सो ये हमारे DC's थे और ये आ गए हमारे Dr's. और यहाँ पर हमें क्या याद रखना है कि L square plus M square plus N square is equals to one. L का मतलब क्या है, यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि भाई cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma, ये किसके इक्वल होता है भाई, वन के इक्वल होता है। अब कुछ और पॉइंट्स पढ़ते हैं, जैसे यहाँ पर क्या है हमारे पास, angle between two vectors in terms of their Dr's, है ना। किन्हीं भी दो वेक्टर्स के बीच का हमें एंगल निकालना है, कब, जब हमें क्या गिवन है, Dr's गिवन है। सो Dr's में सपोज करते हैं हमें ए वेक्टर और बी वेक्टर दिए और Dr's के हमारे A one I B one J C one K and A two I B two J C two K. तो Dr's है A one B one C one and A two B two C two. So cos theta यानी इनके बीच का एंगल क्या आ जाएगा, A one A two plus B one B two plus C one C two upon में अंडर रूट ए वन का स्क्वायर प्लस बी वन का स्क्वायर प्लस सी वन का स्क्वायर। ये कितना हो जाएगा, अंडर रूट ए टू का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर प्लस सी टू का स्क्वायर। यहाँ पर अगर दोनों वेक्टर जो हमारे ए वेक्टर और बी वेक्टर अगर ये परपेंडिकुलर है तो A one A two plus B one B two plus C one C two किसके इक्वल आएगा, जीरो की। भाई आप खुद ही सोचिए ना, परपेंडिकुलर का मतलब क्या है, नाइन्टी डिग्री। सो यहाँ पर अगर हम नाइन्टी डिग्री रखते हैं सो कोस नाइन्टी जीरो हो जाएगा, तो ये कम्प्लीटली जीरो में चला गया, तो ये पूरा किसके इक्वल, जीरो के इक्वल। अगर दोनों क्या है आपस में पैरेलल है तो कंडीशन क्या आ जाती है, A one upon A two equals to में B one upon B two and equals to में C one upon C two. तो ये तो हमने एंगल देख लिया। अगर हमें एंगल निकालना जब हमें Dr's दिए हुए हैं, अगर हमें Dr's के प्लेस पर DC's दे दिए तब हम एंगल कैसे निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमें दिया ना DC's L one M one N one and L two M two N two, तब फॉर्मूला भी ऐसे ही अप्लाई होगा। देखिए L one L two plus M one M two plus N one N two and upon में हो जाएगा अपना under root L one square plus M one square plus N one square under root L two square M two square plus N two square. और अभी हमने पढ़ा है कि L one square plus M one plus N square कितना होता है, वन। ऐसे ये भी कितना हो गया, वन। तो कोस थीटा किससे निकल जाएगा, L one L two plus M one M two plus N one N two से। सो अगर दोनों परपेंडिकुलर भाई वही कंडीशन हो जाएगी, यहाँ पर नाइन्टी डिग्री रखोगे तो जीरो आ जाएगा, तो ये पूरा जीरो के इक्वल। और अगर पैरेलल है तो हम जानते हैं क्या रखते हैं, L one upon L two M one upon M two and N one upon N two. So friends आज की इस वीडियो में ना हमने क्लियरली समझ लिया है कि Dr's और DC's होते क्या है और उनके बीच के एंगल्स के फॉर्मूले वगैरह क्या होते हैं। सो जो हमारी नेक्स्ट वीडियो है उसमें हम करेंगे क्वेश्चंस करेंगे हम Dr's, DC's और एंगल बिटवीन हमारे जितने भी वेक्टर्स वगैरह उनके बीच में जो एंगल्स वगैरह निकालने हैं उस पर बेस्ड हम क्वेश्चंस करने वाले हैं।